तक्षिला लानिए आज दे सेवन है वो का डिस्कूशन का, जो आज का हमारा वर्ड ओफ दे डे है, वो है पोटेबल, देखिए पोटेबल क्या है, परल्थमप को यह बता दू, यह एक एड्जेक्टिव है, यानि जब भी हमें किसी परसन को डिफाइन करना होता है, या किसी object को define करना होता है, उसकी quality को बताना होता है, चाहे वो positive quality हो या negative हो, तो उस place पे हम क्या use करते हैं, adjective का use करते है, so portable हमारे क्या एक adjective हम, तो जो इसका meaning है, वो देख लेते हैं, इसका meaning है sab to drink यानि पीने योगшего, या drink cable भी कह सकते हैं So friends, इसके synonyms है, वो देख लेते हैं Synonyms भी इसके drink cable है, सभी जानते हो आप काफी easy है, मतब वो इतना difficult नहीं है यह word बड़ काफी बार पूछा जाता है, पूछा भी जा चुका है तो इसलिए discuss कर लेते हैं और antonyms जो है, इसके वो है contaminated काफी पर अपने बड़ा हुआ contaminated water यानि कि जो पीने लाइफ पानी नहीं होता दूसे ही हम क्या कहते हैं, contaminated कहते हैं या dirty, polluted So friends, यह इसके क्या है, antonyms है जो इसकी usage है, वो देख लेते हैं, यानि कि हम कैसे इस word को use कर सकते हैं, sentence में So there is no proper supply of potable water in villages यानि कि जो potable water, drinkable water है उसकी proper supply नहीं होती है, कहां पे villages में So friends, यह इसकी first usage है, second देख लेते हैं Do not add any chemicals to the water pipeline as it will contaminate the potable water supply यानि कि chemicals को add ना करो क्योंकि जो water pipeline में अगर आप करो के add तो उससे क्या होगा, जो water है, वो potable water हो क्या होगा पीने लाइक नहीं जाएगा, फिर पीने लाइक नहीं जाएगा हो इसलिए क्या कहरें Do not add any chemicals कोई भी chemical को मत मिलाओ water की pipeline में as it will contaminate the potable water supply अच्छे पानी को भी वो क्या कर दे की contaminate कर देगा, क्या chemicals So friends, यह है आज का मारा word of the day और यह इतना difficult नहीं है बट काफी बार पुछा जाता है, इसलिए हमने discuss कर लिया करनम ऐसी एक और word discuss करेंगे, और उसका ही meaning देखेंगे और synonym, mettonym, और usage देखेंगे कर देखेंगे